हेलो एवरीवन, आज डेट है थर्ड ऑफ सितंबर 2021 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस Video में हम The Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। फर्स्ट न्यूज, आज हम एक रिपोर्ट के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। रिपोर्ट का नाम है हंगर हॉटस्पॉट। इस रिपोर्ट को रिसेंटली पब्लिश किया गया F A O food and agriculture organisation and W E P world food programme के द्वारा। इस रिपोर्ट की सबसे की फाइंडिंग्स ये हैं, सबसे इंपॉर्टेंट डिटेल्स इस रिपोर्ट में ये सामने आई कि आने वाले समय में अगस्त से नवंबर 2021 के बीच में पांच कंट्रीज, 23 कंट्रीज में पांच कंट्रीज ऐसी कंट्रीज डेवलप होंगी जहां पर एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी पाई जाएगी। मतलब फूड की कमी की वजह से वहां पर हंगर लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इन कंट्रीज़ का नाम है Ethiopia, Madagascar, South Sudan, Western Nigeria and Yemen. ये कंट्रीज़ हैं जहां पर एक्यूट फूड इनसिक्योरिटी पाई जाएगी। देखो, इस रिपोर्ट के बारे में हमने इसलिए डिस्कस किया क्योंकि प्रीलिम्स का जो एग्जाम होता है उसमें इस तरीके की रिपोर्ट दे करके, रिपोर्ट का नाम दे करके पूछ लेते हैं कि रिपोर्ट किसने पब्लिश की है। तो इस तरीके की जो भी हाल फिलहाल में रिपोर्ट पब्लिश हुई है उन सभी रिपोर्ट्स के बारे में आपको बेसिक फैक्ट्स जो हैं वो आपको पता होने चाहिए। अब हम F A O and W E P के बारे में बेसिक फैक्ट्स देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं food, food and agriculture organisation के बारे में। ये जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है ये यूएन की एक स्पेसिफिक एजेंसी है जो पूरे वर्ल्ड में जो फूड सिक्योरिटी एंड न्यूट्रिशन के जो लेवल है उसको इम्प्रूव करने के लिए और जो हंगर है उसको एक तरीके से डिफीट करने के लिए वर्क करती है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। 1945 में इसका फॉर्मेशन किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो रोम इटली में है, ये आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट है world food programme. World food programme United Nation की फूड असिस्टेंट ब्रांच के रूप में काम करती है और 1961 में इसको बनाया गया था और इसका भी जो हेडक्वार्टर है वो रोम इटली में है। मतलब दोनों का जो हेडक्वार्टर है वो रोम इटली में है। ये जो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम है इसको 2020 में, 2020 में नोबेल पीस प्राइज मिला था इसके वर्क के लिए, नोबेल पीस प्राइज मिला था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ओके, अब The Hindu की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उनको हम देख लेते हैं। फ्रंट पेज पर जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़, हमारे चीफ जस्टिस ऑफ India ने ये बोला है कि हमारे यहाँ पर सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी की कमी है। कारण ये है कि लास्ट ईयर जब कोविड के केसेज हमारे India में सबसे पहले स्प्रेड हुए तो ये माना गया कि शुरुआती समय में दिल्ली में एक, आ, कुछ कम्युनिटी बेस्ड कुछ वहाँ पर वर्क चल रहा था, जिसको तबलीगी जमात सभी ने ये सुना होगा। और तबलीगी जमात को लेकर के बार बार ये हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में ये बात रिपीट हुई, फैलाई गई कि तबलीगी जमात की वजह से ही हमारे इंडिया में कोविड के केसेज बढ़े हैं। सीजीआई ने इस इम्पोर्टेंट इसके ऊपर डिस्कशन चल रहा है, इसके ऊपर पिटीशन फाइल गई, तो इसी के हियरिंग के दौरान सीजीआई ने इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि हमारे इंडिया में जब भी कोई बात होती है उस पॉइंट को जो मीडिया हाउसेज हैं वो भी उसको कम्युनल एक्शन देने की, कम्युनल पॉइंट ऑफ एक्शन देने की कोशिश करते हैं, मतलब कम्युनल पॉइंट के हिसाब से हर न्यूज़ को देखने दिखाने की कोशिश करते हैं। ये बहुत ही गलत बात है। हर मीडिया हाउस को, हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बारे में जो भी उनकी अकाउंटेबिलिटी है, जो भी उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो क्लियर होनी चाहिए। क्योंकि अगर इसी तरीके से हर प्रॉब्लम को, हर जो भी न्यूज़ है उसको इसी तरीके से कम्युनल पॉइंट देने की कोशिश की गई तो हमारे इंडिया में जो हार्मनी है, ब्रदरहुड है, वो काफ़ी कम हो जाएगी और उसका नतीजा ये रहेगा कि सोसाइटी में कन्फ्लिक्ट देखने का मेजर रीजन देखने को मिलेंगे। अब जब पूछा गया गवर्नमेंट से कि आप क्या वर्क कर रहे हो भाई, कि ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, ये जो भी मीडिया हाउसेज हैं, इनको काउंटर करने के लिए आप क्या वर्क कर रहे हो, तो सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने एक बात बोली कि information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021, ये जो नए एक्ट बनाया गया है, यहाँ पर रिड्रेसल मैकेनिज्म, इसके अलावा जो भी यूजर्स को कोई भी ग्रीवेंसेज है, कोई भी परेशानी है, कोई भी कठिनाई है सोशल मीडिया को लेकर and over the top platforms, मतलब ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को लेकर के, तो वो यहाँ पर मतलब अपनी प्रॉब्लम को डाल सकता है और इसके अकॉर्डिंग जो रिड्रेसल मैकेनिज्म है उसके अकॉर्डिंग उसको सॉल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। इस आर्टिकल में ये बोला गया है कि हमारे इंडिया में ये वर्क होता है कि अगर पावरफुल पर्सन किसी भी पॉइंट को लेकर के बात बोलते हैं तो उसको लेकर के सुनवाई होती है, लेकिन नॉर्मल पर्सन जो ऑर्डिनरी पीपल हैं वो कोई भी पॉइंट्स लेकर के बोलते हैं तो ना सिर्फ ना सिर्फ जो इंस्टीट्यूशन है वो उनकी सुनते हैं और ना सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन वो उनकी सुनते हैं, मतलब ऑर्डिनरी पीपल की जो वॉइस है उसको दबा दिया जाता है पावरफुल पीपल के द्वारा। नेक्स्ट न्यूज है इंडिया और अब इंडिया और अफगानिस्तान में जो प्रेजेंट टाइम में तालिबान तालिबान का रूल है, तो उसको लेकर के इंडिया और तालिबान को बीच में पहली बार ऑफिशियली मीटिंग हुई कतर की कैपिटल दोहा में। अब इसको लेकर के पूछा जा रहा है कि उस मीटिंग में क्या डिक्लेरेशन हुआ, क्या कुछ टेरर ग्रुप्स हैं उनको आपने बैन करने की कोशिश की, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने इसके आंसर देते हुए उन्होंने ये बोला कि देखो एक नॉर्मल मीटिंग थी, इसमें कुछ ज़्यादा डिस्कशन नहीं हुआ, सिर्फ इतना बोला गया कि हमारे जो भी जो भी हमने अफगानिस्तान में इन्वेस्टमेंट किया है, जो भी हमारे लोग वहाँ बचे हुए हैं उनको सिक्योर करेगा तालिबान, ये डिस्कशन हुआ था, ज़्यादा कुछ डिस्कशन इसमें नहीं हो पाया। तो इस आर्टिकल में ये भी बोला गया है कि बहुत सारे टेररिस्ट ग्रुप ऐसे हैं जैसे कि हक्कानी ग्रुप है, उसको लेकर के क्या इशू रहा, क्या इंडिया ने उसको बैन करने की कोशिश की है कि इस, इस तालिबान जो है इस नेटवर्क को बैन करेगा, क्योंकि जो हक्कानी ग्रुप है उसने इंडिया में इंडियन डिप्लोमेट्स 2008 में सुसाइड बॉम्बिंग किया था, जिसकी वजह से 58 पीपल डेथ हो गई थी। इसके अलावा 2020 में काबुल में गुरुद्वारा हर राय साहिब पर अटैक किया गया, जिसमें भी 25 पीपल जो हैं उनकी डेथ हो गई। Haqqani network is believed to have collaborated with the Islamic State of Khorasan provinces is carrying out the attack on the Gurdwara according to the Afghan intelligence agency NDS at the time. उस समय वहाँ की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उन्होंने ये डिक्लेरेशन किया था कि ये जो अटैक है वो हक्कानी ग्रुप के द्वारा किया गया है। तो आने वाले समय में देखना होगा कि इंडिया तालिबान को किस तरीके से रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करता है। हालांकि अभी ने इंडिया को एक रिकॉग्नाइज गवर्नमेंट के रूप में दर्जा नहीं दिया है। नेक्स्ट न्यूज, हमारे इंडिया का जो एक्सपोर्ट है 2021 अगस्त को अगर हम कंपैरिजन करें 2019 अगस्त से 2020 अगस्त से, तो हमारे इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। सबसे पहले आप यहाँ पर देख लीजिए, अगस्त 2020 से अगर हम कंपैरिजन करें तो 45.717% इंडिया में हायर देखने को मिला है। इसके अलावा अगर हम अगस्त 2019 से कंपैरिजन करें तो 27.5% इंडिया में हाइक देखने को मिला है। कल भी हमने डिस्कस किया कि जो जीएसटी कलेक्शन है, हालांकि जुलाई 2021 से हमारे यहाँ जीएसटी कलेक्शन कम रहा थोड़ा सा, लेकिन लास्ट ईयर से अगर कंपैरिजन करें तो इंडिया में जीएसटी कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा हाई रहा। ये चीज़ें हमें ये दिखा रही हैं कि हमारी जो इकोनॉमी है जो स्लो डाउन हो गई थी कोविड की वजह से, उनमें दोबारा से हाइक, दोबारा से सर्ज देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, हमारे इंडिया में बहुत सारे एरिया ऐसे हैं जहाँ पर वाटर की हमेशा स्केर्सिटी रहती है, लेकिन कुछ एरिया ऐसे हैं जहाँ पर पानी को मतलब 24/7 वाटर अवेलेबिलिटी होने की वजह से वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वाटर यूज़ किया जाता है। यही कहानी है दिल्ली की। दिल्ली के जो पॉश इलाके हैं वहाँ पर 24/7 टाइम वाटर अवेलेबिलिटी है, जिसकी वजह से यहाँ के जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं। जैसे कि उनके लार्ज हाउसेज हैं, लॉन्स हैं, पेट्स हैं, मल्टीपल कार्स उनके पास होती हैं, इन सभी में इस पानी को यूज़ किया जाता है। जबकि दिल्ली का कुछ ऐसे पार्ट भी हैं जहां पर वाटर की अवेलेबिलिटी नहीं है, वाटर स्केर्सिटी रहती है, जिसकी वजह से उनको डेली नीड्स के लिए भी पानी की कमी होती है। तो ये जो इनइक्वलिटी है इसको मेंटेन करने की आवश्यकता है। जब इनसे पूछा जाता है कि आपको पनिशमेंट किया जाएगा, आपके ऊपर कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाई जाएंगे, तो वो जरूर वो तैयार होते हैं, क्योंकि उनके पास मनी ही इतना है। अब गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि सभी को जो भी बेसिक रिसोर्सेज हैं वो सभी को इक्वली अवेलेबल हों और जो भी वाटर की प्रॉब्लम्स हैं उसको अकॉर्डिंग उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाए और उसको सभी को इक्वली अवेलेबल करवाया जाए। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, हमारे इंडिया में जो लोकसभा का डेप्यूटी स्पीकर जो पोस्ट है वो काफ़ी लंबे समय से वैकेंट गिरी हुई है। बहुत लंबा समय हो गया है, लगभग 830 डेज इतना लंबा समय हो गया है कि ये जो पोस्ट है वो वैकेंट है। अब इसी को लेकर के पिटीशन फाइल की गई है। तो दिल्ली हाई कोर्ट ने यूनियन गवर्नमेंट से पूछ लिया कि भाई आपने ये डेप्यूटी स्पीकर की जो पोस्ट है वो आपने क्यों इसको वैकेंट रख रखा है। आर्टिकल 93 के तहत कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है और उसका आप वायलेशन कर रहे हो। ये इशू जो है वो बार बार उठाया जाता है। जब भी पार्लियामेंट की जो भी सेशन होता है, हर सेशन में जो अपोजिशन पार्टी है उस पॉइंट को उठाती है। ओके, अब देखो जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा ये बोला गया है कि हमारे यहाँ पर जो अपोजिशन पार्टी है उसके पास तो मेजोरिटी नहीं है। दूसरी प्रॉब्लम ये है कि अभी तक देखो स्पीकर की जो पोस्ट खाली होती है, जो स्पीकर है उसकी अगर एब्सेंस है, जैसे उसकी डेथ हो जाती है, इलनेस हो जाती है, अदर रीजन की वजह से ये पोस्ट खाली हो जाती है, तो जो डेप्यूटी स्पीकर है वो सेम लेजिस्लेटिव पावर्स एंजॉय करता है जो कि स्पीकर के पास होती है। Deputy speaker assumes the administrative power also. ये सारी चीज़ें डेप्यूटी स्पीकर की जिम्मेदारी होती है, लेकिन हमारे इंडिया में लंबे समय से डेप्यूटी स्पीकर की पोस्ट खाली पड़ी हुई है। गवर्नमेंट के द्वारा ये भी बोला गया कि बीजेपी महाराष्ट्र में जो गवर्नमेंट है वहाँ पर तो जो स्पीकर होना चाहिए लेजिस्लेटिव असेंबली का वही सीट वैकेंट है, और उसके अलावा भी मतलब सीट वैकेंट होने के बाद में भी without an elected speaker after the resignation of Nana Patole Maharashtra assembly is functioning. और हमारे यहाँ पर तो डेप्यूटी स्पीकर की पोस्ट खाली है, स्पीकर तो है ही ना भाई, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट के द्वारा ये स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं कि देखो जो अपोजिशन पार्टी है उसके पास में मेजोरिटी क्लियरली है ही नहीं, तो किसको डेप्यूटी स्पीकर पोस्ट दिए जाए, ये सब बातें रखी जा रही हैं। 1984 में जब राजीव गांधी की जो सरकार आई थी उनके पास में मेजोरिटी थी, तो उन्होंने डेप्यूटी स्पीकर की जो पोजीशन है वो ए आई ए डी एम के को दिया था। देखो जो एक टर्म है ना डेप्यूटी स्पीकर, ये प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसको आप यूज़ कर सकते हो मेंस आंसर राइटिंग में कि गवर्नमेंट किस तरीके से अपनी पावर, मेजोरिटी जब उनके पास होती है तो किस तरीके से वो कम्प्लीटली अपने अंडर करने की कोशिश की जाती है। इस पॉइंट को आप लिख सकते हो कि हमारे यहाँ पर डेप्यूटी स्पीकर की जो पोस्ट है वो काफ़ी लंबे समय से वैकेंट है। प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डेप्यूटी स्पीकर के बारे में पूछने लगे कि कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बारे में बताया गया है नहीं बताया गया है, या किसी भी तरीके से कौन इसको अपॉइंट करता है, ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। नेक्स्ट न्यूज है इंडिया और तालिबान के बीच में जैसे ही मीटिंग हुई कतर में, कतर की कैपिटल दोहा में, तो पाकिस्तान अपनी तरफ से स्टेटमेंट देने लग गया। पाकिस्तान ने बोला कि तालिबान को हमने लंबे समय से पाला है, हमने उसकी हर ज़रूरतें पूरी की हैं, हर तरीके का उसका सपोर्ट किया है, अब समय आ गया है कि तालिबान और पाकिस्तान जो है वो एक हो जाने चाहिए, उनके रिलेशन जो है एक हो जाने चाहिए, हर पॉइंट को लेकर के वो एक तरीके से डिस्कशन करें। इस तरीके की जो टीवी डिबेट्स हैं उसमें पाकिस्तान के जो मिनिस्टर हैं उनके द्वारा स्टेटमेंट दिए गए। अब इंडिया जो है वो तालिबान और पाकिस्तान के बीच में जो भी रिलेशन होंगे उनको बिल्कुल क्लियरली वॉच करने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये जो चीज़ें हैं ना वो इंडिया को काफ़ी इफेक्ट कर सकती हैं। नेक्स्ट न्यूज यहाँ देखिए, इंडिया के एक बायोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने global world award for turtle conservation जीता है। ये जो शैलेंद्र सिंह हैं, इन्होंने टर्टल की बहुत सारी स्पीसीज, लगभग तीन ऐसी स्पीसीज जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड थी, उनकी स्पीसीज को, उनकी जो संख्या है उनको नंबर्स को बढ़वाया इन्होंने, क्योंकि इनको सेव करने की कोशिश की शैलेंद्र सिंह और इनकी टीम ने। इसके बाद में जो एंडेंजर्ड स्पीसीज थी, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, उनको एक्सटिंक्शन, उनको प्रेजेंट टाइम में मतलब इतनी संख्या उनकी बढ़ाई दी गई कि वो एक्सटिंक्शन, एक्सटिंक्शन कैटेगरी में आ गई हैं। ओके, अब देखो ये टाइटल की यहाँ पर कुछ स्पीसीज दे रखी हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ये आपको गूगल करना है इंडिया में कौन-कौन से एरिया में पाई जाती हैं। अगर कोई ऐसी स्पीसीज जो सिर्फ एंडेमिक है ये भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज है जलियांवाला नया मेमोरियल जिसको हमारे पीएम ने इनोग्रेट किया, उसको लेकर के कल्चर मिनिस्ट्री ने एक बात बोली। बात क्यों बोली, न्यूज़ में क्यों है? बहुत सारे हिस्टोरियंस इस बात को पॉइंट को उठा रहे हैं कि जो ये नया मेमोरियल इनॉग्रेशन किया गया इसमें जो हमारी हिस्ट्री है उसको डाइल्यूट करने की कोशिश की गई है। कल्चर मिनिस्ट्री ने ये बात बोली कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा इसको सुपरवाइज करवाया गया था कि ये जो हम नया मेमोरियल बना रहे हैं सही है नहीं है। तो इसके खिलाफ में कोई भी ऐसा नहीं है कि हमने फैक्चुअली कुछ इनकरेक्ट पॉइंट्स प्रेजेंट किए हैं, कुछ चीज़ों को हमने अमेंड करने की कोशिश की क्योंकि टूरिज्म को ये चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं। लेकिन ये भी पॉइंट उठा गया है हिस्टोरियंस के द्वारा कि अगर हम नेचुरल तरीके से इसको सेव करते तो ज़्यादा लोग इसकी तरफ अट्रैक्ट होते, क्योंकि 1945 में जब जापान के ऊपर अटैक हुआ, परमाणु बम गिराए गए, तो जापान ने आज तक हिरोशिमा को नेचुरल तरीके से सेव कर रखा है और ज़्यादा जो टूरिस्ट हैं वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा अगर हम बेसिक फैक्ट्स देखें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में, तो 1861 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। आपका क्वेश्चन ये है कि कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट न्यूज है फॉरेन पेज को लेकर के। नॉर्थ कोरिया ने चाइनीज जो वैक्सीन है उसको रिजेक्ट कर दिया है, ये यूनिसेफ के द्वारा स्टेटमेंट आया है। नेक्स्ट न्यूज, तालिबान जो है जैसे ही यूएस ने अपनी कंप्लीट आर्मी को यहाँ से बाहर निकाला, तालिबान यहाँ पर गवर्नमेंट बनाने की कोशिश कर रहा है। बहुत सारी जो वीमेंस हैं वो उसका विरोध कर रही हैं कि उनको ये जो न्यू रेजीम है उसके अंडर उनको राइट टू वर्क दिया जाए। मतलब ऐसा नहीं है कि महिलाओं को बोला जाए कि आप सिर्फ घर के अंदर बंद रहिए, आपको एजुकेशन नहीं लेनी है, आपको काम नहीं करना है, सिर्फ घर के अंदर बंद रहना है। तो महिलाएं विरोध कर रही हैं कि हमें भी आप इक्वलिटी के अकॉर्डिंग हमें भी मानिए, आप गवर्नमेंट बना रहे हैं लेकिन गवर्नमेंट में जो भी महिलाओं के जो भी राइट्स हैं उन सभी को सेव करने की आवश्यकता है।
और जो पहली बार तालिबान ने रूल किया उसके अकॉर्डिंग ना करके आपको चेंज होती हुई जो सर्कमस्टेंसेज है उनके अकॉर्डिंग रूल बनाने चाहिए। नेक्स्ट न्यूज, कतर और तालिबान मिलकर के वर्क कर रहे हैं कि काबुल एयरपोर्ट जो काफ़ी दिनों से बंद हो गया था क्योंकि यहाँ पर अटैक हुआ था, उसको रीओपन करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। Okay, Doha dispatches technical team to help in resuming flights for humanitarian aid people's movement, इसके लिए दोनों मिलकर के वर्क कर रहे हैं। तो ये आज का हमारा डिस्कशन था। Okay, thank you.